आप सभी को स्वागत है आपका neha Educator चैनल में। आज के इस वीडियो में हम दो VACANCY या फिर दो स्कूलों के रिक्रूटमेंट्स को कवर करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में पहला आपका army public school से है, दूसरा आपका एयरफोर्स स्कूल से है। तो यहाँ पर हम बात करें पीजीटी, टीजीटी, nursery teacher और बाकी नॉन टीचिंग स्टाफ में लाइब्रेरियन, सभी जो वेरियस पोस्ट है उन पर VACANCY आई है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, हम पूरी VACANCY को यहाँ पर डिटेल में कवर करेंगे। इसके अलावा आज एक वीडियो और आया है जो कि आपकी एक army public school का ही है, तो बिल्कुल उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। और उसकी अभी लास्ट डेट बची हुई है, तो आई बटन पर क्लिक करके या फिर चैनल पर जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और उसके इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। आज के इस वीडियो के में जो हम जितने भी वैकेंसीज कवर करेंगे उनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन, एप्लीकेशन फॉर्म सभी के लिंक आपको वीडियो के नीचे दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ में अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है, जहाँ पर हर एक VACANCY की अपडेट आपको सबसे पहले चैनल पर मिल जाती है, तो वो आप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम बात करें, सबसे पहली VACANCY यहाँ पर आई है army public school Kapurthala की तरफ से और यहाँ पर इसका एड्रेस दिया गया है। तो इसमें हम बात करें, सबसे पहली VACANCY यहाँ पर है पीजीटी की, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की। तो यहाँ पर सब्जेक्ट यहाँ पर गिवन है इंग्लिश, इकोनॉमिक्स, यहाँ पर हिस्ट्री, पॉल साइंस यहाँ पर, और कॉमर्स में मैथ्स की है, कंप्यूटर साइंस की है, फिजिकल एजुकेशन की है, फिजिक्स की है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की है। और यहाँ पर क्वालिफिकेशंस क्या क्या होने चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट आप होने चाहिए, मास्टर डिग्री आपने करी हो और साथ में जो है बीएड आपने की हुई हो, तो बिल्कुल आप इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी में यहाँ पर दो ही सब्जेक्ट के लिए है, साइंस और मैथ्स के लिए। इसके अलावा यहाँ पर ग्रेजुएट आप होने चाहिए, बीएड आपने किया हो और वो भी फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ जो भी आप सब्जेक्ट के बनने जा रहे हैं इसमें जो VACANCY है। तीसरी VACANCY यहाँ पर है COUNSELOR की। COUNSELOR में हमें आपने जो है ग्रेजुएशन किया हो, सब्जेक्ट आप, आपका रहा हो साइकोलॉजी, और तो यहाँ पर इसके अलावा डिप्लोमा कोर्सेज का भी और यहाँ पर ऑप्शन है। इसके अलावा या फिर आपने एक्सपीरियंस लिया हो तीन साल का, या आप एज ए वेलनेस टीचर या फिर COUNSELOR. और तो यहाँ पर साइकोलॉजी हमें यहाँ पर सर्टिफिकेट और डिप्लोमा इन काउंसलिंग भी है तो एलिजिबल है। तो यहाँ पर और करके या या आपका डिप्लोमा का ऑप्शन दिया गया है, तो अच्छे से देख लीजिएगा। ये आपको लिंक दिया गया है, नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगली VACANCY यहाँ पर स्पेशल एडुकेटर की है। यहाँ पर ग्रेजुएशन आपकी हो, साथ में बीएड की हो स्पेशल एजुकेशन में। अगली VACANCY यहाँ पर बात करें, ये आपकी लाइब्रेरियन की है, जिसमें बिल यहाँ पर हो, मतलब बैचलर इन library science अगर आपने किया है तो बिल्कुल यहाँ पर आप एलिजिबल हैं। और यहाँ पर जो मिनिमम एक्सपीरियंस यहाँ पर है वो आपका तीन साल का है। अगली VACANCY यहाँ पर पीआरटी है, लेकिन सब्जेक्ट यहाँ पर संस्कृत की है, तो यहाँ पर आपने ग्रेजुएट हो और साथ में बीएड फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ हो। इसके अलावा अकाउंटेंट की VACANCY है, जो आपने अगर कॉमर्स से ग्रेजुएट है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली VACANCY यहाँ पर है एलडीसी की तो ग्रेजुएट हो या फिर 10 साल का आपका as service as a clerk आपने की हो या फिर 10 साल का एक्सपीरियंस हो तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं। साथ में यहाँ पर टाइपिंग स्पीड भी ज़रूरी है तो वो भी आप देख लीजिएगा। अब यहाँ पर आप बात करें एज लिमिट की बात की गई है, सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या क्या रहेगा, तो यहाँ पर चालीस साल से कम जो फ्रे, फ्रेश कैंडिडेट्स हैं जो अप्लाई करेंगे। इसके अलावा जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स हैं वो फिफ्टी सेवन ईयर्स तक के हैं यहाँ पर। इसके अलावा हम बात करें जो सैलरी रहेगी ए डब्ल्यू ई एस की जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उस पर बेस्ड रहेगी। साथ में हम बात करें लास्ट डेट जो है आपकी एप्लीकेशन सबमिट करने की वो आपकी 20 MAY 2021 है। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पर दो पोस्ट अलग अलग के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म दिए गए हैं जो कि आपकी OFFICIAL WEBSITE पर गिवन है और सभी के लिंक दिए गए हैं। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि एलडीसी के लिए अलग है, एप्लीकेशन फॉर्म लाइब्रेरी के लिए अलग है, तो वो आप ज़रूर से ज़रूर नाम लिखा हुआ है डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पर जो आपका इंटरव्यू होगा वो आपका मई जून में जो है बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और किस तरीके से आपको जो अपनी एप्लीकेशन फॉर्म है वो अटेस्टेड कॉपीज़ लगानी है, जो भी आपके कॉपीज़ रहेंगी क्वालिफिकेशंस की जो आपने मार्कशीट वगैरह जो भी आपके जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको सेल्फ अटेस्टेड भी कर देना है। अटेस्टेड कॉपी कॉपीज़ ही वहाँ पर जो है मान्य की जाएगी। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पर जो है प्रेफरेंस जो दी जाएगी सीएसबी या फिर सीटेट क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर होगा। इसके अलावा यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। डीडी आपको हंड्रेड रुपीज़ का बनवाना होगा और यहाँ पर इनकी OFFICIAL WEBSITE पर भी आप विज़िट कर सकते हैं। और इस स्कूल का यहाँ पर एड्रेस यहाँ पर गिवन है, इनकी OFFICIAL WEBSITE दी गई है, इनके कांटेक्ट के लिए आप मोबाइल नंबर भी यूज़ कर सकते हैं। अब दूसरी VACANCY हम बात कर लेते हैं एयरफोर्स स्कूल की तरफ से जो है। तो ये आपकी VACANCY है एयरफोर्स स्कूल जामनगर की तरफ से। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ही है या फिर एक जो आपका एकेडमिक ईयर रहता है एक साल का, मतलब इक्कीस से बाईस तक का जो रहेगा उसके लिए यहाँ पर है। और यहाँ पर रेगुलर पैनल जो वैकेंसीज़ है वो यहाँ पर ये दी गई है। साथ में इनकी क्वालिफिकेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारा गिवन है। इसी नोटिफिकेशन में डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, जहाँ पर आपको हर एक लेटेस्ट VACANCY की अपडेट मिलती रहती है ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ, हर एक जानकारी आपको शेयर की जाती है समय पर, और लास्ट डेट जब रहती है उससे पहले भी आपको एज ए रिमाइंडर जो है पोस्ट शेयर की जाती है। यहाँ पर पहली पोस्ट है पीजीटी में बिजनेस स्टडीज़ के लिए है, एक ही VACANCY यहाँ पर इसकी है। और यहाँ पर इसकी जो मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए जो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड है। दूसरी VACANCY हम बात करें एनटीटी की, जो VACANCY आपने थंबनेल में देखा होगा नर्सरी टीचर की VACANCY, तो यहाँ पर दो VACANCY है। तो यहाँ पर आपने सीनियर सेकेंडरी किया हो, साथ में जो है एनटीटी का डिप्लोमा आपने किया रहा हो तो आप बिल्कुल इसमें एलिजिबल हैं। तो एनटीटी की भी यहाँ पर दो VACANCY है।
तीसरी वैकेंसी यहाँ पर जो है नॉन टीचिंग स्टाफ की, MTS की, हेल्पर की यहाँ पर वैकेंसी है, एक ही वैकेंसी यहाँ पर है और इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये आपकी जो है रेगुलर बेसिस पर है और ये आपकी रेगुलर बेसिस पर है, ये आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर हम बात करें, अब जो आपकी वैकेंसीज आ रही है वो आपके कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसीज हैं। पहली आपकी पीजीटी हिस्ट्री की है, जो कि यहाँ पर हम बात करें मास्टर डिग्री आपने की रखी हो जो सब्जेक्ट है। इसके अलावा पीजीटी यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस में, पॉलिटिकल साइंस में यहाँ पर। अगली है पीजीटी साइकोलॉजी में, पीजीटी फिजिकल एजुकेशन की यहाँ पर पोस्ट है। अगली यहाँ पर एक जो वैकेंसी है वो आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर भी है, जो आपकी आपकी एनटीटी की वैकेंसी है, तो यहाँ पर इसकी भी आप जानकारी यहाँ पर ले सकते हैं। वही आपकी क्वालिफिकेशंस यहाँ पर रहेगी और एज ग्रुप यहाँ पर गिवन है इक्कीस से पचास साल के बीच में, और ये आपकी बाकी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर शो की गई है। तो सबसे पहले ट्वेल्थ पास किया हो, दूसरा आपके पास एनटीटी का डिप्लोमा हो तो बिल्कुल आप इसमें एलिजिबल है। अब आपको यहाँ पर जो है 21 MAY 2021 तक जो है ईमेल के माध्यम से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और अपनी जो यहाँ पर देख लीजिएगा क्या क्या आपको साथ में भेजना होगा। बायोडाटा आपको अपना भिजवाना है, पासपोर्ट साइज़ आपके फ़ोटो आपको देनी है, कॉन्टैक्ट नंबर आपको शेयर करने हैं और उनका ये एड्रेस आपको दिया गया है, आप एड्रेस पर भी ड्रॉप बॉक्स कर सकते हैं या फिर इसके अलावा आप ईमेल के माध्यम से भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। स्कूल की ईमेल आईडी यहाँ पर दी गई है और स्कूल की OFFICIAL WEBSITE है वो भी यहाँ पर गिवन है, तो बिल्कुल आप विजिट करके जो भी लेटेस्ट अपडेट रहेगी वो यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो आज के इस वीडियो में हमने दो वैकेंसी, दो अलग अलग रिक्रूटमेंट्स जो स्कूल के हैं वो कवर किए हैं। एक पहला आपका aps का है और दूसरा आपका AFS का है। इसके अलावा आज हमने aps की एक और वैकेंसीज कवर, VACANCY कवर की है, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा, आई बटन पर या फिर चैनल पर विजिट करके भी देख लीजिएगा। तो बिल्कुल आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों के लिए ही स्टाफ के लिए वैकेंसी है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. Channel अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, ऐसी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट आप मिस नहीं कर पाएँ। टेलीग्राम चैनल अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। Thank you.